आज की क्लास में सभी बच्चों को मेरा नमस्कार। Innovation wifi study में आपका स्वागत है। तो आज हम करेंगे सामान्य विज्ञान के क्वेश्चन करेंगे। तो मेरे पास बहुत से कमेंट आए, सर science की क्लास लगाना, तो मैं आपके लिए सामान्य विज्ञान के क्वेश्चन लेके आया हूँ। 500 क्वेश्चन है, जिसमें से आज हम इस क्लास में करेंगे वो 50 क्वेश्चन करेंगे। चलिएगा स्टार्ट करते हैं। हमारे आज पहली क्लास रहेगी, पार्ट फर्स्ट रहेगा सामान्य विज्ञान के जो 500 क्वेश्चन लेके आए हूँ, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पटवारी एग्जाम के लिए बार बार रिपीट होते हैं, वो लेके आया हूँ। तो उसमें हमारी पहली क्लास रहेगी, उस क्लास में हम पचासी क्वेश्चन करेंगे आज। तो चलिएगा स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और पास में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, ताकि जो मैं आगे की क्लास की नोटि वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। चलिएगा हम स्टार्ट करते हैं। बेसिक रूप से भी मैं आपको क्वेश्चन बताता चलूंगा। चलिएगा, पहला क्वेश्चन है हमारा, सबसे बड़ी आंखें किस स्तनधारी प्राणी की होती हैं? तो सबसे बड़ी आंखें किस स्तनधारी प्राणी की होती हैं? तो वो होती है, एक नंबर क्वेश्चन है हमारा, सबसे बड़ी आंखें हैं वो किस स्तनधारी प्राणी की होती है? तो वो होती है हिरण के। यानी हिरण क्या है, एक स्तनधारी प्राणी है। यानी यहाँ पे क्वेश्चन इस प्रकार से भी पूछ सकता है भी हिरण है एक स्तनधारी प्राणी है और जिसकी सबसे बड़ी आंखें होती है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है, सेकंड क्वेश्चन है हमारा, वो है आज कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड यानी CO2 के उत्सर्जन में सर्वाधिक योगदान करने वाला देश कौन सा है? आज कार्बन डाइऑक्साइड यानी CO2 के उत्सर्जन में योगदान करने वाला देश कौन सा है? तो वो है संयुक्त राज्य अमेरिका। संयुक्त राज्य अमेरिका है वो कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन में सर्वाधिक योगदान करने वाला देश है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगे क्वेश्चन है हमारा थर्ड क्वेश्चन, वो है निम्नलिखित में से किस उद्योग में अभ्रक कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त होता है? निम्नलिखित में से किस उद्योग में अभ्रक है वो कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त होता है? तो वो विद्युत उद्योग है ना, उसमें कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त होता है। कौन? अभ्रक। अभ्रक है वो विद्युत उद्योग है, उसमें कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त होता है। तो चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चार नंबर क्वेश्चन है हमारा, विद्युत प्रेस का आविष्कार किसने किया था? विद्युत प्रेस का आविष्कार किसने किया था? तो हेनरी सीले ने विद्युत प्रेस का आविष्कार किया था। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पक जाता है क्योंकि, क्योंकि प्रेशर कुकर के अंदर का जो दाब होता है ना वो ज्यादा होता है। प्रेशर कुकर के अंदर का जो दाब ज्यादा होने के कारण प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पकता है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दाब बढ़ाने पर जल का क्वथनांक बढ़ जाता है। दाब बढ़ाने पर जल का क्वथनांक आपको बताना है बढ़ता है, घटता है या समान रहता है। तो हम जब दाब बढ़ाएंगे तो जल का जो क्वथनांक होता है, बॉइलिंग पॉइंट होता है, वो क्या होता है, बढ़ जाता है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, प्रत्येक क्रिया के बराबर, प्रत्येक क्रिया के बराबर वह विपरीत दिशा में एक प्रतिक्रिया होती है। विपरीत दिशा में एक प्रतिक्रिया होती है, यह न्यूटन का तीसरा नियम है, यानी क्रिया प्रतिक्रिया का नियम है बोलते हैं इसे। यानी न्यूटन के तीसरे नियम को क्या बोलते हैं, क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। यानी प्रत्येक क्रिया के बराबर व विपरीत दिशा में क्या है, प्रतिक्रिया होती है। यह नियम है वो न्यूटन का तीसरा नियम है। प्रथम नियम जड़त्व का नियम बोलते हैं। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, तांबा का यानी तांबा यानी कॉपर सीयू, तांबा का शत्रु तत्व है। तो गंधक है, यानी गंधक से क्या है, तत्, जो तांबा है उसकी पालिश क्या है, उड़ जाती है, उसका रंग उड़ जाता है गंधक से। तो इसे हम बोलते हैं तांबा यानी कॉपर का शत्रु तत्व कौन सा हो गया, गंधक हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। उगते व डूबते सूर्य लाल प्रतीत होता है। उगता व डूबता सूर्य है वो लाल प्रतीत होता है। क्यों होता है भाई? क्योंकि लाल रंग का जो प्रकीर्णन होता है ना वो सबसे कम होता है। लाल रंग का प्रकीर्णन सबसे कम होता है, इसीलिए उगते व डूबते समय सूर्य लाल प्रतीत होता है। लाल रंग का प्रकीर्णन सबसे कम हो गया और बैंगनी रंग का प्रकीर्णन है वो सबसे ज्यादा होता है। लाल रंग का प्रकीर्णन सबसे कम हो गया तो बैंगनी रंग का प्रकीर्णन सबसे ज्यादा होता है। लाल रंग का तरंग दैर्ध्य है वो सबसे ज्यादा होता है। लाल रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे ज्यादा होता है, बैंगनी रंग का तरंग दैर्ध्य कम होता है। तो उगते हुए डूबते समय सूर्य जब लाल दिखाई देता है तो वो लाल रंग का प्रकीर्णन कम होने के कारण क्या है, सूर्य लाल दिखाई देता है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेडियो एक्टिवता की खोज किसने की थी? रेडियो एक्टिवता की खोज किसने की थी? तो हेनरी बेकलर ने की थी। हेनरी बेकरल ने रेडियो एक्टिवता की खोज की थी। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। आगे क्वेश्चन है, दो समतल दर्पण एक दूसरे के 60 डिग्री के कोण पर झुके हैं। दो समतल दर्पण हैं वो एक दूसरे से 60 डिग्री के कोण पर झुके हुए हैं, उनके बीच एक गेंद के बने प्रतिबिंबों की संख्या कितनी होगी? तो प्रतिबिंब ज्ञात करने का जो फॉर्मूला होता है वो होता है 360 अपॉन थीटा। अपॉन थीटा का मतलब होता है जो कोण दिया गया है और माइनस कर देंगे हम एक। तो यहाँ पे देखिएगा 360 का 360 आ गया और अपॉन क्या आ गया 60 और माइनस कर दिया एक, यानी जीरो से जीरो कैंसिल, छह एकम छह और छह छिके होते हैं छत्तीस और छह में छह माइनस एक यानी पांच। तो जो दो समतल दर्पणों एक दूसरे से 60 डिग्री के कोण पर झुके हुए हैं, इनके बीच में एक गेंद रखी गई है, उसके प्रतिबिंबों की संख्या बतानी है तो वो कितनी होगी, पांच होगी। यानी इसका सूत्र होता है 360 अपॉन थीटा माइनस वन। ये है वो समतल दर्पणों के बीच जो प्रतिबिंब ज्ञात करने का फॉर्मूला है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानी के अंदर हवा का बुलबुला, पानी के अंदर हवा का बुलबुला किस तरह बर्ताव करता है? तो पानी के अंदर जो हवा का बुलबुला होता है वो एक अवतल लेंस की तरह बर्ताव करता है, एक अवतल लेंस की तरह बर्ताव करता है। इकाइयों की समस्त, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगे क्वेश्चन है, इकाइयों की समस्त व्यवस्थाओं में किस इकाई की मात्रा समान होती है? तो वो विशिष्ट गुरुत्व की इकाई है, उसकी मात्रा क्या होती है? समान होती है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। यदि कोई मनुष्य समतल दर्पण की ओर चार मीटर प्रति सेकंड की चाल से आ रहा है तो दर्पण में मनुष्य का प्रतिबिंब किस चाल से आता हुआ प्रतीत होगा? यानी उसका दुगुना हो जाएगा। यानी मनुष्य अगर समतल दर्पण की ओर दो मीटर प्रति सेकंड की चाल से जा रहा है तो दर्पण में जो उसका प्रतिबिंब दिखाई देगा ना, वो चार मीटर प्रति सेकंड दिखाई देगा। लेकिन यहाँ पे क्या है, यदि कोई मनुष्य समतल दर्पण की ओर चार मीटर प्रति सेकंड की चाल से जा रहा है तो दर्पण में उसका जो प्रतिबिंब दिखाई देगा ना, वो आठ मीटर प्रति सेकंड की चाल से आता हुआ दिखाई देगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट करते हैं। कारों, ट्रकों और बसों में ड्राइवर की सीट के बगल में कौन सा दर्पण लगा होता है? तो वो लगा होता है उत्तल दर्पण लगा होता है। आगे जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है, ऐसे तत्व जिसमें धातु और अधातु दोनों के गुण पाए जाते हैं, ऐसे तत्व जिनमें धातु और अधातु दोनों के गुण पाए जाते हैं क्या कहलाते हैं? उपधातु कहलाते हैं। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्लास आपको अच्छी लग रही हो तो लाइक कर दीजिएगा और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि सभी बच्चे इस क्लास का लाभ ले सके। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वनस्पति विज्ञान के जनक कौन है? वनस्पति विज्ञान के जनक कौन है? थियोफ्रेस्टर है। कौन है? थियो थियोफ्रेस्टर है। आगे जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा वो है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किसमें ध्वनि की चाल सबसे अधिक होती है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बनता है यहाँ से। निम्नलिखित में से किसमें ध्वनि की चाल सबसे अधिक होती है? तो वो होती है इस्पात में सबसे अधिक होती है। हमारा आंसर रहेगा इस्पात, यानी इस्पात में ध्वनि की चाल क्या है? सबसे अधिक होती है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। एक व्यक्ति घूमते हुए, यानी एक व्यक्ति है वो घूमते हुए स्टूल पर बाहें फैलाए खड़ा है, एकाएक वह बाहें सिकोड़ लेता है तो स्टूल का जो कोणीय वेग है वो क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा। यानी कहने का मतलब क्या है कि एक व्यक्ति है वो स्टूल पे बाहें यानी अपने हाथ बाहर की ओर तरफ बाहर की तरफ फैलाए हुए खड़ा है और अचानक वह अपने हाथ को क्या है सिकोड़ लेता है तो जो स्टूल का जो कोणीय वेग है वो क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। चंद्रमा पर चंद्रमा पर।
बम विस्फोट होता है तो इसकी आवाज पृथ्वी पर सुनाई नहीं देगी। क्यों नहीं देगी? क्योंकि चंद्रमा पे क्या है, वायुमंडल नहीं है। लेकिन ध्वनि को क्या है, ध्वनि को एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के लिए एक माध्यम की आवश्यकता होती है, और वो माध्यम क्या कौन सा होता है, माध्यम होता है वायुमंडल। यानी हवा के द्वारा क्या है, हवा के द्वारा जो ध्वनि है वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर क्या है, पहुंचती है। तो चंद्रमा पे क्या है, वायुमंडल है नहीं, तो इसीलिए चंद्रमा पर जो बम विस्फोट होता है उसकी आवाज पृथ्वी तक सुनाई नहीं देगी। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। चंद्रमा पर वायुमंडल न होने का कारण क्या है? चंद्रमा पर वायुमंडल न होने का कारण क्या है? तो वो है पलायन वेग। यानी चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं है, इसका कारण क्या है, पलायन वेग के कारण क्या है, चंद्रमा पे वायुमंडल नहीं है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। आगे क्वेश्चन है, यदि किसी सरल लोलक की लंबाई चार परसेंट बढ़ा दी जाती है तो उसका आवर्तकाल क्या हो जाएगा? तो आवर्तकाल क्या है, यानी आवर्तकाल का मतलब होता है उसको झूलने में लगा समय, उसे कहते हैं हम आवर्तकाल। तो वो दो परसेंट बढ़ जाएगा। यानी कोई भी पेंडुलम है, यानी कोई पेंडुलम है उसकी लंबाई को अगर हम बढ़ाएंगे तो उसमें जो झूलने में जो लगा समय है वो उसमें भी क्या है, समय ज्यादा लगेगा, तो उसका क्या है, आवर्तकाल क्या है, दो परसेंट बढ़ जाएगा। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक लड़की झूला झूल रही है, एक लड़की झूला झूल रही है, उसके पास एक अन्य लड़की आकर बैठ जाती है, तो झूलने का जो आवर्तकाल है वो क्या रहेगा भाई, अपरिवर्तित रहेगा। क्या रहेगा, अपरिवर्तित रहेगा। यानी एक लड़की झूला झूल रही है, उसके पास एक अन्य लड़की आकर बैठ जाती है, तो झूलने का जो आवर्तकाल है वो अपरिवर्तित रहेगा। लेकिन यहाँ पे इस प्रकार से अगर क्वेश्चन पूछता है कि एक लड़की झूला झूल रही है, उसके पास एक अन्य लड़की आकर खड़ी हो जाती है, तो झूला झूलने का जो आवर्तकाल है वो क्या है, परिवर्तित हो जाएगा। लेकिन जब बैठ जाती है, यानी एक लड़की अन्य लड़की जो उसके लड़की के पास आकर बैठ जाती है, तो जो आवर्तकाल, जो झूलने में जो लगा आवर्तकाल है वो क्या है, अपरिवर्तित रहेगा। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। हम रेडियो की घुंडी, हम रेडियो की घुंडी घुमाकर विभिन्न स्टेशनों के प्रोग्राम सुनते हैं, यह संभव होता है। यह संभव किस कारण होता है अभी, अनुनाद के कारण संभव होता है। किस कारण होता है, अनुनाद के कारण संभव होता है। हम रेडियो की घुंडी घुमाकर विभिन्न स्टेशनों के प्रोग्राम सुनते हैं, यह संभव होता है, अनुनाद के कारण संभव होता है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। वेंचुरी मीटर से क्या ज्ञात किया जाता है? वेंचुरी मीटर है वो क्या मापने के काम आता है? तो जल की तीव्रता, जल की तीव्रता मापने के काम आता है वेंचुरी मीटर। इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, वेंचुरी मीटर क्या मापने के काम आता है? तो जल की तीव्रता यानी जल की गति मापने के काम आता है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वो है।
चौराहों पर पानी के फुहारे, चौराहों पर पानी के फुहारों में गेंद नाचती रहती है, गेंद नाचती रहती है क्योंकि क्योंकि पानी का वेग अधिक होने से दाब क्या हो जाता है, घट जाता है। पानी का वेग अधिक होने से क्या है, दाब घट जाता है। चौराहों पर पानी के फुहारों में गेंद नाचती रहती है क्योंकि पानी का जो वेग है वो अधिक होने के कारण उसका दाब है वो क्या है, घट जाता है, इसीलिए चौराहों पर पानी की फुहारों में गेंद नाचती रहती है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है, यदि द्रव्यमान परिवर्तित हुए बिना पृथ्वी सिकुड़ कर अपनी वर्तमान त्रिज्या की आधी रह जाए तो दिन क्या होगा अभी, यानी द्रव्यमान परिवर्तित ना हो और पृथ्वी की जो पृथ्वी सिकुड़ कर अपनी वर्तमान जो त्रिज्या है उसकी क्या हो जाए, आधी हो जाए तो दिन हो जाएगा। दिन कितना हो जाएगा अभी, बारह घंटे का हो जाएगा, यानी छह घंटे का दिन और छह घंटे की रात। ठीक है, चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि किसी पिंड को पृथ्वी से 11 पॉइंट, यदि किसी पिंड को पृथ्वी से 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड के वेग से फेंका जाता है तो पिंड का, तो पिंड क्या होगा भाई, पृथ्वी पर कभी लौट कर नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि जो पलायन वेग होता है ना, पलायन वेग, पृथ्वी का पलायन वेग कितना है, 11.2 किलोमीटर पर सेकंड है, 11.2 किलोमीटर पर सेकंड है। इस हिसाब से अगर हम पृथ्वी से कोई भी वस्तु फेंक देते हैं, यानी 11 किलोमीटर 11.2 किलोमीटर पर सेकंड के हिसाब से पृथ्वी से अगर हम कोई भी वस्तु फेंक देते हैं तो वो वापस लौटकर पृथ्वी पर नहीं आएगी। चंद्र, जो चंद्रमा का पलायन वेग कितना होता है, दो पॉइंट समथिंग होता है, ठीक है, दो पॉइंट छह सात होता है, समथिंग होता है। और जो सूर्य का पलायन वेग होता है वो होता है बयालीस किलोमीटर पर सेकंड, यानी बयालीस किलोमीटर पर सेकंड के हिसाब से सूर्य पर अगर कोई सूर्य से कोई वस्तु फेंक दी जाती है तो वो सूर्य पर वापस नहीं आएगी। लेकिन अगर पृथ्वी पर 11.2 किलोमीटर पर सेकंड के हिसाब से अगर हम फेंकते हैं, कोई वस्तु को फेंका जाता है तो वो पृथ्वी पर कभी भी लौट कर नहीं आएगी। ये इसका पलायन वेग होता है। यानी क्वेश्चन यहाँ पे इस प्रकार से भी बन सकता है कि पृथ्वी का पलायन वेग होता है तो पृथ्वी का पलायन वेग कितना होता है, 11.2 किलोमीटर पर सेकंड होता है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपग्रह में समय ज्ञात करने के लिए, उपग्रह में समय ज्ञात करने के लिए अंतरिक्ष यात्रियों को प्रयोग करना चाहिए। यानी समय जो उपग्रह है उसमें समय ज्ञात करने के लिए अंतरिक्ष यात्रियों को क्या प्रयोग करना चाहिए, स्प्रिंग घड़ी का उपयोग करना चाहिए। किसका? स्प्रिंग घड़ी का उपयोग करना चाहिए। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगे क्वेश्चन है हमारा, यदि पृथ्वी की त्रिज्या एक परसेंट कम हो जाए, पृथ्वी की त्रिज्या क्या है, एक परसेंट कम हो जाए किंतु द्रव्यमान वही रहे तो पृथ्वी तल का जो गुरुत्वीय त्वरण है वो दो परसेंट क्या हो जाएगा, घट जाएगा। यानी पृथ्वी की त्रिज्या एक परसेंट कम हो जाती है, द्रव्यमान वही रहता है, तो पृथ्वी तल का जो गुरुत्वीय त्वरण है यानी जी का मान है वो क्या हो जाता है, दो परसेंट क्या हो जाएगा, घट जाएगा। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दाब का मात्रक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दाब का मात्रक है, दाब का मात्रक होता है पास्कल। क्या होता है? पास्कल होता है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाना पकाने का बर्तन, खाना पकाने का बर्तन होना चाहिए, यानी किस क्वालिटी का होना चाहिए खाना पकाने के बर्तन? तो उच्च विशिष्ट ऊष्मा का और निम्न चालकता का होना चाहिए, यानी उच्च विशिष्ट ऊष्मा का और निम्न चालकता का होना चाहिए खाना पकाने के बर्तन। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। झरने में ताप, झरने में जब जल ऊंचाई से गिरता है तो उसका ताप हो जाता है, उसका ताप क्या हो जाता है? बढ़ जाता है। जब झरने में क्या है, जब झरने में जल ऊंचाई से गिरता है तो उसका ताप क्या हो जाता है? बढ़ जाएगा। ठीक है, चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। केल्विन ताप में बर्फ का गलनांक होता है। केल्विन ताप में बर्फ का गलनांक होता है, तो केल्विन ताप में बर्फ का गलनांक क्या होता है? जीरो डिग्री केल्विन होता है। क्या होता है? जीरो डिग्री केल्विन होता है, sorry minus zero degree kelvin होता है, माइनस जीरो डिग्री केल्विन होता है, माइनस जीरो डिग्री केल्विन होता है। अभी केल्विन तापमापी में जो बर्फ का गलनांक होता है ना, वो माइनस जीरो डिग्री केल्विन होता है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। बोटनी शब्द की, बोटनी शब्द की उत्पत्ति किस भाषा के शब्द से हुई है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। बोटनी शब्द की उत्पत्ति किस भाषा, किस भाषा के शब्द से हुई है? तो वो हुई है ग्रीक भाषा के शब्द से। बोटनी शब्द है उसकी उत्पत्ति ग्रीक भाषा के शब्द से हुई है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्यूरी किसकी इकाई का नाम है? क्यूरी किसकी इकाई का नाम है? तो रेडियो एक्टिव धर्मिता की इकाई का नाम है। क्यूरी किसकी इकाई का नाम है? रेडियो एक्टिव धर्मिता की इकाई का नाम है। चलिएगा क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस रंग की तरंग दैर्ध्य सबसे कम होती है? तो बैंगनी रंग, रंग की तरंग दैर्ध्य क्या होती है? सबसे कम होती है। और जो लाल रंग होता है ना, लाल, लाल रंग का तरंग दैर्ध्य क्या होता है? सबसे ज्यादा होता है। लाल रंग का तरंग दैर्ध्य क्या है? सबसे ज्यादा होता है। और बैंगनी रंग का तरंग दैर्ध्य है वो सबसे कम होता है। ठीक है, चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमरे में रखे रेफ्रिजरेटर का दरवाजा, कमरे में रखे रेफ्रिजरेटर का दरवाजा अगर खोल दिया जाता है तो कमरे का ताप क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा। क्या हो जाएगा? कमरे का ताप बढ़ जाएगा। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? सभी को पता है इंद्रधनुष में सात रंग होते हैं। ठीक है, चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेकंड पेंडुलम का आवर्तकाल क्या होता है? सेकंड पेंडुलम का आवर्तकाल क्या होता है? तो आवर्तकाल होता है दो सेकंड। कितना होता है? सेकंड पेंडुलम होता है उसका आवर्तकाल दो सेकंड का होता है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। भारतीय विज्ञान संस्था कहाँ, भारतीय विज्ञान संस्था कहाँ स्थित है? तो वह वो है बेंगलोर में स्थित। ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। भारतीय विज्ञान संस्था कहाँ स्थित है? तो वो बेंगलोर में स्थित है। आगे है क्वेश्चन, वो है पराध्वनिक विमानों की चाल होती है, पराध्वनिक विमान होते हैं उनकी चाल क्या होती है? ध्वनि की चाल से क्या होती है? अधिक होती है। पराध्वनिक विमानों की चाल ध्वनि की चाल से क्या होती है? ध्वनि की चाल से अधिक होती है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूस्थिर उपग्रह की ऊंचाई, भूस्थिर उपग्रह की पृथ्वी से ऊंचाई होती है। भूस्थिर उपग्रह है उसकी पृथ्वी से ऊंचाई कितनी होती है? तो वो होती है छत्तीस हजार किलोमीटर होती है। कितनी होती है? छत्तीस हजार किलोमीटर होती है। भूस्थिर उपग्रह की पृथ्वी से ऊंचाई छत्तीस हजार किलोमीटर होती है। चलिएगा आगे जो नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें पूछा गया है, निम्नलिखित में से किस पदार्थ में ऑक्सीजन नहीं होती? किस पदार्थ में ऑक्सीजन नहीं होती भी? मिट्टी के तेल में ऑक्सीजन नहीं होती। क्यों नहीं होती? यानी इसका कारण क्या है? जो इसमें पूछा गया है किस पदार्थ में ऑक्सीजन नहीं होती, तो मिट्टी के तेल में ऑक्सीजन नहीं होती। यानी हम जो सोडियम है, सोडियम क्या है? वायु की उपस्थिति में क्या है? आग पकड़ लेता है। यानी वायु की उपस्थिति में आग पकड़ लेता है, तो उससे बचाए रखने के लिए सोडियम को अन्य को बचाए रखने के लिए क्या है, हम इसे मिट्टी के तेल में क्या करते हैं? भिगोए रखते हैं, मिट्टी के तेल में डाले रखते हैं। तो क्या है, मिट्टी के तेल में ऑक्सीजन नहीं होती। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिकित्सा शास्त्र के जो विद्यार्थी होते हैं, चिकित्सा शास्त्र के जो विद्यार्थी होते हैं उसको किसकी शपथ दिलाई जाती है? तो वो शपथ दिलाई जाती है हिपोक्रेट्स की। यानी चिकित्सा शास्त्र के विद्यार्थियों को किसकी शपथ दिलाई जाती है? हिपोक्रेट्स की शपथ दिलाई जाती है। कार के रेडिएटर का कार्य क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, कार के रेडिएटर का कार्य क्या आता है? इंजन को ठंडा रखने का कार्य करता है कार का रेडिएटर। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर का ताप होता है, मनुष्य के शरीर का ताप होता है तो मनुष्य के शरीर का ताप कितना होता है अभी? सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड होता है। कितना होता है? सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड होता है। अगर यहाँ पे आपको फारेनहाइट में पूछता है, फारेनहाइट में अगर पूछता है तो होता है छियानवे सॉरी अठानवे पॉइंट छह डिग्री फारेनहाइट होता है, अठानवे अठानवे पॉइंट छह डिग्री फारेनहाइट होता है। अगर आपको यहाँ पे केल्विन में पूछता है, यानी मनुष्य के शरीर का तापमान अगर केल्विन में पूछा जाता है तो 310 डिग्री केल्विन होता है, 310 डिग्री केल्विन होता है। यहाँ पे क्या पूछा है? सेंटीग्रेड में पूछा है, तो डिग्री में सेंटीग्रेड में पूछा है तो मनुष्य के शरीर का तापमान कितना होता है? तो सैंतीस पॉइंट सैंतीस डिग्री होता है। कितना होता है? सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूरदृष्टि से पीड़ित व्यक्तियों के लिए, दूरदृष्टि से पीड़ित व्यक्तियों के लिए निकट दृष्टि यानी दूरदृष्टि से जो पीड़ित व्यक्ति हैं उसको क्या है, निकट की वस्तुएं दिखाई नहीं देती, निकट की वस्तुएं दिखाई नहीं देती, ये एक दूसरे के क्या होते हैं, विलोम होते हैं। यानी जिस व्यक्ति के दूरदृष्टि रोग है उसको निकट की वस्तु दिखाई नहीं देगी, और जिस व्यक्ति के निकट दृष्टि दोष है उसको क्या है, दूर की वस्तु दिखाई नहीं देगी। तो दूरदृष्टि दोष के लिए उत्तल लेंस उपयोग में लिया जाता है और जो निकट दृष्टि दोष है उसके लिए क्या उपयोग में लिया जाता है? अवतल लेंस उपयोग में लिया जाता है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किताब के ऊपर रखे, किताब के ऊपर रखे किसी लेंस को ऊपर उठाने पर यदि मुद्रित अक्षरों का आकार बढ़ता है तो बढ़ता हुआ दिखाई देता है तो लेंस कौन सा होगा भाई? उत्तल लेंस होगा। कहने का मतलब है यानी किताब के ऊपर कोई लेंस रखा हुआ है और उस लेंस को हम क्या करेंगे, उठाएंगे, ऊपर उठाएंगे तो जो उसमें किताब में छपे हुए जो अक्षर है उसका आकार अगर हमें बढ़ता हुआ दिखाई देता है तो वो लेंस कौन सा होगा? उत्तल लेंस होगा। ठीक है, आगे जो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है 49 क्वेश्चन है, वो है यदि किसी लेंस के लेंस से अक्षरों का आकार छोटा होता हुआ दिखाई देता है, यानी हम किताब से, किताब के ऊपर रखे हुए लेंस को अगर हम उठाएंगे और उठाने पर क्या है, जो अक्षरों का आकार है वो क्या है, छोटा होता हुआ दिखाई देता है, तो वो लेंस कौन सा होगा? वो लेंस अवतल लेंस होगा। ठीक है, बढ़ेगा तो क्या होगा, उत्तल, और छोटा अक्षर छोटे दिखाई देंगे तो वो होगा अवतल लेंस। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। तारे टिमटिमाते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तारे टिमटिमाते हैं तो वो अपवर्तन के कारण टिमटिमाते हैं। किस कारण टिमटिमाते हैं? अपवर्तन के कारण टिमटिमाते हैं। ये हमारे आज की क्लास में 50 क्वेश्चन हो गए। नेक्स्ट वीक, नेक्स्ट क्लास में इससे आगे क्वेश्चन करेंगे हम। तो आशा करता हूं मैंने जो आपको क्वेश्चन करवाए वो आपको सभी समझ में आ गए होंगे। अगर किसी में आपको डाउट लगती है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं आपकी पूरी हेल्प करूंगा। अगर ये क्लास आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर करना ताकि सभी बच्चे इस क्लास का लाभ ले सके। धन्यवाद, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं।